आज का हमारा टॉपिक है लेटर राइटिंग यानी पत्र लेखन। पत्र कैसे लिखे जाते हैं? आज के ज़माने में फ़ोन्स हैं, ईमेल्स हैं, व्हाट्सएप से मैसेजेस कुछ ही सेकंड्स में हम भेज सकते हैं। तो इसकी इम्पोर्टेंस क्यों है? पहले तो ऐसा होता था कि फ़ोन कंप्यूटर्स नहीं होते थे तो लेटर ही एक कम्युनिकेशन का ज़रिया था। अगर कोई रिश्तेदार या दोस्त दूर रहते थे तो लेटर्स के थ्रू ही हम बात को पहुंचाया करते थे। पर अब तो टेलीकम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा है, यानी हम ईमेल्स, व्हाट्सएप से कुछ ही सेकंड्स में अपना मैसेज भेज सकते हैं। तो आज के ज़माने में लेटर राइटिंग की इम्पोर्टेंस क्यों है? इसकी इम्पोर्टेंस इसलिए है क्योंकि अभी भी हम मैसेजेस या लेटर्स भेजेंगे तो अभी भी हम एक पैटर्न फॉलो करते हैं, यानी एक व्यवस्थित तरीके से उसको लिखेंगे। इसलिए लेटर लिखना आना चाहिए, यानी हमें इसका सीखना चाहिए, हमें इसको व्यवस्थित ढंग से भेजने के लिए, आकर्षक तरीके से भेजने के लिए सीखना चाहिए। इस तरह से लेटर राइटिंग क्या है? लेटर राइटिंग एक आर्ट है, एक कला है। अच्छे प्रकार से लिखा गया लेटर हमारे इमोशंस को, मैसेजेस को सही प्रकार से व्यक्त करता है। It is an essential part of life, personal as well as professional. कैसे? पर्सनल लेवल पर इसलिए क्योंकि हम मित्रों और रिश्तेदारों को बहुत से पत्र लिखते हैं, चाहे वो बधाई के हों, आमंत्रण के हों, शोक के हों, प्रार्थना के हों, धन्यवाद के हों। इसी प्रकार से प्रोफेशनल लेवल पर भी बिजनेस लेटर्स लिखते हैं, गवर्नमेंट ऑफिस को लिखते हैं, एडिटर्स को लिखते हैं, प्रिंसिपल्स को एप्लीकेशन लिखते हैं। और ये किस प्रकार के लेटर होते हैं? कंप्लेंट के, इंक्वायरी के, रिक्वेस्ट के और रिकमेंडेशन के। ये सारे ही पत्र कैसे होते हैं? प्रोफेशनल लेटर्स होते हैं। और उसके बाद letter is nothing but speaking with a pen, यानी लेटर क्या है कि हमें पेन के थ्रू बोलना होता है। और थर्ड जो है simple in form and natural in style, यानी हमें बहुत साधारण भाषा का प्रयोग करना होता है, बहुत ही आम भाषा से हमें शब्द लेने होते हैं ताकि हमारी बात सही प्रकार से पहुंचे। कोई भी डेकोरेटिव वर्ड या भारी भरकम शब्द नहीं यूज़ करना चाहिए जिससे कि डिक्शनरी को देखने की आवश्यकता पड़े। फोर्थ जो इसमें रहेगा point, as if the writer is actually speaking to the addressee. हमें पत्र इस प्रकार से लिखना चाहिए जैसे पढ़ने वाला हमारे सामने बैठा है। Purpose is to convey a message, और हमारा पर्पस क्या रहता है पत्र लिखने का कि हमारा मैसेज स्पष्ट रूप से, यानी हम जो बात कहना चाहते हैं वो अपनी बात सही प्रकार से प्रस्तुत कर सकें। Badly written letter may lead to misunderstanding, यानी इसलिए कहा जाता है ये कि जब आप अपनी बात को प्रॉपर और क्लैरिटी से नहीं लिखोगे तो लेटर कुछ और ही मैसेज कन्वे करेगा और उससे मिसअंडरस्टैंडिंग्स बढ़ेंगी। तो letter should be simple, clear and concise. इसलिए लेटर जो है बहुत ही सिंपल यानी साधारण भाषा में होना चाहिए, क्लियर क्लियर यानी साफ लिखा होना चाहिए, कंसाइज यानी संक्षिप्त में लिखा होना चाहिए। उदाहरण दे देकर उसको बहुत लंबा लेटर नहीं बनाना चाहिए, नहीं तो वो बहुत ही बोरिंग हो जाएगा। अब लेटर कितनी तरह के होते हैं? काइंड्स ऑफ लेटर। लेटर दो तरह के होते हैं, इनफॉर्मल यानी अनौपचारिक लेटर्स एंड फॉर्मल लेटर्स, औपचारिक पत्र। अब इनफॉर्मल लेटर्स किसको लिखे जाते हैं? To friends, relatives, teachers and pupils. किस प्रकार के लेटर होते हैं ये? इनविटेशन के, कॉन्ग्रेचुलेशन के, रिकमेंडेशन के, रिक्वेस्ट के, इंट्रोडक्शन के। और फॉर्मल लेटर औपचारिक पत्र कौन से होते हैं? बिजनेस फर्म्स, कंपनीज को लिखे जाने, गवर्नमेंट ऑफिसेज के, एडिटर्स के, प्रिंसिपल, हेड्स ऑफ ऑफिसेज के। अभी किस प्रकार के पत्र होते हैं? ये होते हैं letters of complaint, inquiry, request, applications. अब हम करेंगे फॉर्मेट ऑफ लेटर, यानी पत्र को किस प्रकार से लिखना है। जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सबसे पहले आएगा सेंडर्स एड्रेस, यानी जो पत्र लिखने वाला है वो अपना एड्रेस यहाँ लिखेगा। इसको हम आमतौर पर दो या तीन लाइनों में लिखते हैं, उसके बाद एक लाइन छोड़ देंगे। उसके बाद आएगी डेट। डेट को भी एक प्रॉपर फॉर्मेट में लिखेंगे जो मैंने आपको लिख के भेजा है वैसे ही। उसके बाद फिर एक लाइन हम छोड़ देंगे। उसके बाद आएगा रिसीवर्स एड्रेस, यानी जिसको हमने पत्र भेजना है उसके भी दो या तीन लाइनों में हम पूरा एड्रेस लिखेंगे। उसके बाद फिर एक लाइन हम खाली छोड़ देंगे। उसके बाद आएगा सैल्यूटेशन, यानी जिसको पत्र लिखना है, डियर सर या मैडम, जो भी आपके क्वेश्चन में दिया है। उसके बाद फिर एक लाइन हम खाली छोड़ेंगे। उसके बाद आएगा सब्जेक्ट। सब्जेक्ट यानी विषय, जिस विषय पर आप इस पत्र को लिख रहे हो, जो कि आपके क्वेश्चन पेपर में दिया गया है, वो यहाँ पर लिखा जाएगा। तो आपको ये पता होना चाहिए, उसको अंडरलाइन कर लेना। तो नेक्स्ट लाइन फिर हम खाली छोड़ देंगे। उसके बाद शुरू हो जाएगा हमारा main body of the letter, जो मैंने ब्रैकेट में आपको बनाकर भेजा है। ये लेटर्स टू एडिटर का मैंने आपको दो लाइनें लिखकर इसमें भेजी हैं। जैसे through the columns of your esteemed newspaper I would like to draw the attention of concern authorities towards, फिर उसके बाद जो भी प्रॉब्लम है वो आप डिस्कस करोगे, जो भी आप इसमें लिखना चाहते हो वो यहाँ पर लिखोगे, उसको अच्छे से डिस्क्राइब करोगे, बट वो कंसाइज होना चाहिए। उसके बाद एंडिंग में आप लिखोगे थैंकिंग you, yours faithfully और योर्स सिंसियरली। उसके बाद आपके सिग्नेचर और नाम। अब बेटा बहुत सारे बच्चे जो हैं वो डर जाते हैं इसको देखकर कि हमें नहीं लिखना आ रहा और पूरा का पूरा लेटर छोड़ आते हैं। तो लेटर को छोड़ना नहीं है, जैसे अगर फ़र्स्ट पार्ट लिखा तब भी, सेकंड पार्ट लिखा तब भी, और अगर पूरा लेटर लिखा तब भी मार्क्स मिलेंगे। तो फॉर्मेट आपको अच्छे से आना चाहिए, फॉर्मेट को बार बार प्रैक्टिस करो, तभी ये कहा गया है कि letter writing is an art. और आर्ट कैसे आता है? प्रैक्टिस से। बार बार उसको प्रैक्टिस कीजिए, रफ ड्राफ्टिंग कीजिए और कंसाइज करने की कोशिश कीजिए कीजिए to the point, simple, clear and concise लिखने की कोशिश कीजिए। Thank you.